पाइनली उधो ठाकरे के मंत्री अनिल परब के उपर एक बहुत ही बड़ी कारवाई हो ही गई जो की जो इन्वार्मेंट मिनिस्ट्री ने अपनी तरफ से बोला था कि वो जल्द ही जो अनिल परब हैं उनके जो रिजॉर्ट उन्होंने बनाया है रतनागीरी में उस रिजॉ उन्होंने पूरी सही तरीके से इनक्वारी की सबसे बड़ी बात कि उनको इसमें कई लूप होल मिले हैं और कई सारा जो की इल्लीगल तरीके से पहले ही पता था कि वहाँ पे वो सारी सारी जो प्रॉप्टी बनाई जा रही है वो इल्लीगल है तो उनको इसके सारी के सारे evidence उन्होंने इकठा किया है और जो sign resort है उसमें पहुच कर जो environment ministry के team है उन्होंने बकाइदा अपनी हिसाब से inquiry की और सबसे बड़ी बात कि ये सारी की सारी inquiry करने के बाद वो फिर से देली return हो चुके हैं और उनके द्वारा सीधा सीधा बोला गया है कि एक या दो दिन में जल्द ही इस पे जो भी रिपोर्ट है वो final report submit की जाएगे और हो सकता है कि उस time अनिल परप के खिलाब बड़ी कारवाई की जाए और maximum chances से कि अगर कोई बड़ी कारवाई की जाएगे अनिल परप के उपर तो अनिल परप को गिरबतार भी किया जा सकता है करवन रुपए इसमें खर्च किया जा रहा है तो कहीं न कहीं से आखिरकार इतना ज्यादा पैसा कहां से आया उस चीज को लेकर भी अनिल परप के उपर काफी बड़े-बड़े आरोप लग रहे हैं तो कहीं न कहीं उद्व ठाकरे के जो मंतरी है वो आज भी कहीं न कहीं फचते ही नजर आ रहे हैं वहीं अगर बात की जाए कुछ दिन पहले एक मिटिंग हुई थी उद्व ठाकरे और प्रधान मंतरी मोदी के बीच में जहां पर बोला जा रहा है कि इस मिटिंग के बाद सब कुछ फिक्स हो गया है क्योंकि अब भी लगातार सेंटरल गोवर्मेंट की तरफ से स्टेट गोवर्मेंट यानि महराज गोवर्मेंट के उपर कारवाई लगातार जारी है अब देखते हैं आगे भी यह जारी रहेगी या नहीं जारी रहेगी और अनिल परप के खिलाब जो बोला गया है रिपोर्ट फाइनल होने के बाद ही उन पे कारवाई की जाएगी वो होती है या नहीं होती है आपका क्या opinion है आप अपना opinion कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को जाज ज्यादा सेयर करें